Hello students, welcome back once again, आज़ में इस वीडियो में पढ़ेंगे class 10 science chapter 14 sources of energy पढ़ा ही basic and knowledgeable chapter है, आपको एकदम सारी चीज़े एक घंटे के अंदर clear हो जाएगी, वीडियो सो हो सकता, छोटी भी हो जाए तो इस chapter में बस कुछ नहीं करना, आपको बस जो कुछ भी कहा जाए, उसको सुनना है, उसको एक बार सोचना है, उसको देखना है, सारी बाते खुद बाखुद आपके समझवा जाएगी ये सब कुछ आपके brain में पहले से restore है पहले से restore है आपको बसको एक बार पाहर निकालना है एक बार revise करना है जो data है उसको revive करना है तो पहला question हमारे पास इस chapter से बनता है sources of energy से that what is energy तो मारा answer है क्या होगा? energy क्या है? energy is the ability to do work energy is the capacity to do work यदि आज हम कोई भी काम करना चाहते हैं तो मारे पास energy होना चाहिए energy living object के पास that means living being के पास भी होती है living और non living के पास भी होती है कोई भी system है उसको energy की जरौत है अगर वो कोई काम करना चाहता है तो अगर आज मैं बोलना चाहता हूं तो मुझे एनर्जी की ज़रोत है मेरे घर में अगर आज मुझे उचाला करना है बल्क जलाना पड़ेगा तो एनर्जी की ज़रोत है फैन चलाना है एनर्जी की ज़रोत है कार से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाना है तो energy supply करना ही पड़ेगी otherwise वो कार आगे तक नहीं जाएगी तो कुछ भी अगर आज मुझे करना है आज का मतलब कल पर सोनर से हो कुछ भी करना है तो हमें energy की requirement होती है अब वो energy की requirement को पूरा कैसे किया जाए energy की requirement को पूरा कैसे किया जाए then we need to have some source of energy हमारे पास कुछ sources होना चाहिए energy के otherwise without source जैसे मान लोग अगर आज मुझे energy को ज़रूत है तो मेरे पास कुछ source होना चाहिए ना कि यहाँ से मैंने एक switch दबाया so join किया और उसके बाद मुझे energy बिल गई तो मेरे पास कोई source होना चाहिए और उनी sources को हम study करेंगे इस chapter में that is called sources of energy तो बड़ी basic सी question अगर मैं आपसे पूछू कि इस दुनिया में सब इससे ज़्यादा energy सबसे ज़्यादा energy का अगर consumption होता है तो वह कौन सी energy है किस energy को सबसे ज़्यादा हम खर्च करते है energy के किस form को हम सबसे ज़्यादा खर्च करते है equity करते है हमारा answer होगा आप बताओ सोच के बताओ कौन सी energy है हमारा answer है electrical energy and heat energy बही अगर मुझे आज खाना खाना है तो खाना पकाना पड़ेगा. आप उसके कारन्ट से फिर जो है हमें energy मिलती है, तो mainly हमें heat energy चाहिए, क्या चाहिए, हमें heat energy चाहिए, और heat energy से हम खाना पका सकते हैं, अपने daily requirement को पूरा कर सकते हैं, इसके साथ-साथ electricity बना सकते हैं, इसके साथ-साथ पहुत-बहुत सारे काम कर सकते हैं, तो एक है heat energy, इसके साथ-साथ, मतलब heat energy स से electrical energy बनाखर शक्ती है और डायरेक्ट भी Hare Finding बनाया जा सकता है कैसे इस विडियो में देखेंगे तो आपसे पूछा जाए कि कि दो Energy का कंजम्शन सबस्य आदा होता है कौन ख़ंसा है जान्हेश नमारा हैzentëर हिट एनर्जी एंड electrical energy, because उस दुनिया में आज की टाइम पे modern era के हम बात करें तो electrical energy के बिना साथ कुछ भी possible नहीं है, आप एक room में अगर अंधेरा हो जाए तो उस room को जल्दी से बाहर नकला होगे, है नब अंधेरा अगर 24 जंटे रहे तो हम उसमें नहीं रह सकते हैं बिना fan के, बिना cooler के, बिना bulb के, बिना mobile के अब कैसे रहा जाएगा, तो हमें energy की जरूत है, तो अब अगर हमें आरी daily life energy पर पूरी तरह से dependent है, तो फिर हमें जानना होगा के energy के sources क्या है हमें उन sources को study करना होगा and now we are moving towards sources of energy तो अब हमारे सामने question बनता है कि हम sources of energy से क्या समचते हैं, तो याद रखना कोई भी system, इस चीज़ को इस definition को आपको याद रखना है any system that can provide any system that can provide energy a very convenient and steady form for a very long period of time is called source of energy आपको समझाते हैं, कोई भी system जो हमें एक लंबे समय तक एक proper manner में, एक steady rate से energy provide करा सके उस system को हम source of energy कहते हैं यहाँ पर एक बात समझने वाली है steady rate definition में एक बात समझने वाली है steady rate, steady rate का मतलब होता है एक constant rate से एक जैसे uniform तरीके से uniform का मतलब का है जैसे आप समझते हो, जब बिजली कड़कती है जब बिजली चमकती है तो charges का transfer होता है उस बिजली में जब lightning होती है तो charges का transfer होता है from ground to earth और we can say from cloud to ground हाँ ना? गलत बोला क्या? हाँ जी तो from ground to clouds और from clouds to ground तो बिजली जब चमकती है charges का transfer होता है लेकिन यह charges होते हैं, यह जो electricity होती है एक बार में इतनी हमें मिल जाती है कि हम उसको store नहीं कर पाते हैं हम उसको use नहीं कर पाते हैं तो यह instantaneous है कैसी है? instantaneous energy हमें मिलती है हम उसको utilize नहीं कर पाते हैं तो energy अगर हमें steady rate से मिलेगी uniform way में मिलेगी तो हम उसको use कर पाएंगे तो हम ऐसा system को ऐसे सिस्टम को source of energy कह सकते हैं जो हमें एक लंबे समय तक constant rate से convenient manner में energy supply करती रहे अब sources of energy के बारे बाद में हम बात करेंगे कि जो भी हमें energy source से energy मिल रही है या फिर जो हमें fuel मिल रहा है देखो main चीज़ है कि source of energy का मतलब क्या था energy हमें कहां से मिलेगी fuel से मिलती है कहां से मिलती है fuel से चाहे वह हमारा petrol हो चाहे diesel हो चाहे हमारा nuclear fuel हो तो energy हमें कहां से मिलती है fuel से fuel को burn करा जाता है reaction करा जाती है और वहां से हमें heat के form में energy मिलेगी तो अब जो हमारा source होना चाहिए energy का या फिर कहें ideal fuel वो कैसा होना चाहिए आपको बता दूँ यह पूरा जो main chapter है यह electrical energy को बनाने के इर्दगर्द घूमता है electrical energy किस तरह से बनाई जा सकती है heat किस तरह से produce किया सकती है यह इसके पूरे आगे पीछे घूमता है तो आपके सामने question अब यह बनता है what are the properties of ideal fuel ideal fuel की या फिर ideal source of energy की properties क्या क्या है तो पहला आपको जो है सबसे जो important point है जिसको आपको समझना है और जिसको आपको याद रखना है that is calorific value अगर हमारे पास एक ideal source of energy है या फिर ideal fuel के हम बात करते हैं तो आइडियल fuel के पास high calorific value होना चाहिए high calorific value का मतलब होता है के calories समझ तो calories calorie का मतलब होता है unit of energy तो अगर मेरे पास दो fuel है दो fuel का मतलब है एक मेरे पास coal है और एक मेरे पास uranium है uranium दोनों एक-एक kg है 1 kg coal और 1 kg uranium अब मान के चलिए अगर आप 1 kg coal जलाते हैं 1 kg coal को burn करते हैं तो आप वो कितनी energy कितनी heat मिल सकती है बहुत जाद हो नहीं मिलेगी ना लेकिन लेकिन अगर आप 1 kg uranium को अगर burn करें 1 kg uranium को 1 kg uranium की reaction कराएं जिससे आपको heat मिले तो वो इतनी heat हमें मिलेगी इतनी sufficient quantity में heat मिलेगी कि हम उससे बनने वाले electricity को एक town की requirement को पूरा कर सकते हैं समझ पारे हो तो 1 kg coal को जलाने से आपको कितनी heat मिली बहुत कम आप जाए साथ हैं 2-4 बाल्टी पाने गर्म कर सकते हो भले उससे जादा हो जाए भले उससे जादा हो जाए तो सबसे पहली जो प्रॉपर्टी है ideal fuel की that is called ideal fuel should have या फिर ideal fuel must have high calorific value high calorific value का मतलब होता है कि पर unit fuel को burn करने से पर kg fuel को burn करने से हमें ज्यादा स्यादा energy मिले और example coal को एक जी बंड किया तो में 50 जूल energy मिली जब कि अगर हमने uranium को एप्रॉक्स में value बता रहा हूं या फर कहूं कि मन से value बता रहा हूं अगर हमने uranium को burn किया तो हमें एक लाख जूल energy मिल गई समझपा रहा हूं तो इसकी जो calorific value ज्यादा है तो इससे हमें ज्यादा वर्क मिल सकता है जबकि दूसरे से नहीं मिलेगा बात करते हैं second property second property है कि जो हमारा fuel है ideal fuel जो है वह easily accessible होना चाहिए कि हर टाउन में हर city में मिल जाए इसके साथ-साथ transportation facilities के बारे बात करें तो बहुत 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 होना चाहिए अराम से एक point से दूसरे point उठाकर रख दिया जाए ट्रांसपोर्ट कर सकें दर्वाइस यहां से वहां ले जाना तो कैसे लेकर जाएंगे इसके साथ-साथ pollution free होना चाहिए जब pollution free होगी तो किसी तरह के health जो है damage नहीं होगा किसी को smoking की बात करें बहुत स्मोक या फिर एश या फिर किसी भी तरह का जो residual material है वो नहीं छोटना चाहिए कि जलने के बाद राख नहीं चाहिए हना तो इस तरह की चीज़ नहीं होना चीज़ यह ideal fuel की properties हैं अब हम बात करेंगे energy energy के sources हैं उनको दो पार्ट में categorize किया गया energy के sources को दो फॉर्म में categorize किया गया first one is conventional source of energy second one is non-conventional source of energy क्या first one is conventional source of energy second is non-conventional sources of energy अब बात करते हैं conventional source of energy क्या होते हैं conventional source का मतलब वो sources वो sources जो की nature में limited हैं जो की nature में limited हैं जिनको अगर हम use करेंगे तो एक time के बाद वो exhaust हो जाएंगे और हम उनको दोबारा से renew नहीं कर सकते जैसे कि एक बार पर सुनिए conventional sources का मतलब है वो sources of energy जो की nature में limited हैं जिनको हम बार बार लंबे समय तक use नहीं कर सकते that means हम उने renew नहीं कर सकते they are also called non-renewal sources of energy आपने कई बार जो TV में देखा होगा फ्यूल बचाईए अगर आप traffic में हो तो car को off कर दीजिए जिससे क्या होगा कम कम क्या लगगी कम petrol लगेगा डीजल लगेगा तो यह क्या है बई डीजल पेट्रॉल फ्यूल source of energy है अगर हमारा source of energy जो है energy का जो source हो डिप्लीट होता जाएगा तो क्या होगा खतम हो जाएगा फिर हमें कोई नए sources जूड़ने पड़ेंगे समझ बार आपने कई बार टीपैट देखा होगा save electricity वह electricity बचाने क्यों कह रहे है गवर्मेंट को तो कहां से ढूड़ेगी that's why आपको हर जगे देखने को मिल जाएगा save fuel, save electricity क्योंकि अगर हम फ्यूल को ज्यादा बन कर रहे हैं हम electricity को ज्यादा वेस्ट कर रहे हैं तो फिर उस cases में, उन cases में energy के जो sources हैं वो deplete होने लगेंगे, खतम होने लगेंगे और एक time ऐसा आएगा क कि हमें नए sources of energy पर जाना पड़ेगा, तो आपसे पूछाता है अभी conventional sources of energy क्या होते हैं, तो conventional sources of energy वो energy resources हैं, वो energy sources हैं, जो कि time के साथ-साथ exhaust हो रहे हैं, खतम हो रहे हैं, उनको हम replenish, renew नहीं कर सकते हैं, और एक time के बाद ये पूरी तरह से खतम हो जाएंगे, इसका example है को coal, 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 wood, fossil fuels, जो हमारे जो plants, animals के जो residuals थे, वहां से हमें जो fuel मिलता है, उसको हम fossil fuel का है, जैसे के petrol हो गया, डीजल हो गया, तो यह आपका petroleum हो गया, nuclear fuel हो गया, यह सारे के सारे कहें, conventional sources of energy हैं, जो nature से जमीन के अंदर से हमें मिल रहे हैं, ये एक समय के बाद खत्म हो जाएं नहीं, जियो thermal energy के हम बात में बात करते हैं भी, तो आप बात करेंगे, non-conventional sources of energy, तो non-conventional sources of energy, conventional से just opposite है, non-conventional sources of energy का मतलब यह है, कि जो वो sources, जो कभी खत्म नहीं होंगे, जिनको हम बार-बार replenish कर सकते हैं, नए बना सकते हैं, जैसे कि coal को हम दोबारा से अगर एक बार हमन wind energy मिल रही है, हम उसको एक बार फिर से अगले दिन यूज़ कर पाएंगे, अगले दिन का हवा घूम का जागी तो फिर से यूज़ कर सकते हैं, wind energy बार-बार हम यूज़ कर सकते हैं, ocean की जो energy मिल रही है, बार-बार यूज़ कर सकते हैं, यह जो energy है, वो time का साथ exhaust नहीं हो different sources of energy इनको detail में जानेंगे और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं ठीक है ना comment करके ज़रू बताना है आपको कि ये वडियो आपके लिए कितनी helpful हो पा रही है comment ज़रू करना तो students अब हम जानेंगे किस तरह से electricity को produce किया जाता है चाहे वो आपके thermal power plant हो चाहे वो आपके hydro power plants हो न्यूगलर power plant हो या फिर वो आपके wind mill ही क्यों ना हो किस तरह से electricity को generate किया जाता है इन सभी के पीछे एक basic सा concept है जिसको हमने कई बार अपने बच्पन में देखा हुआ है तो इस case में सारे लोग क्या करते है बोलो सारे लोग जो है flans जरा लेते हैं लेकिन वह तो हम सब करते हैं लेकन जो main जो person होता है साधी में जिसने साधी host किया होता है उसका क्या होता है वो जाता है और जल्दी से generator on करवाता है जैसी वो generator on करवाएगा वैसी electricity आ जाएगी व अगर हमें electricity चाहिए तो क्या हम generator से ले सकते हैं हाँ जी बिल्कुल ले सकते हो तो electricity that means generator electricity produce, generator electricity generate करता है अब जराज खुत तोचो कि generator में electricity कैसे generate होती है उसको गुमाना पड़ता है फिर उसके अदर अपन ने यह से generator के वर्किंग पढ़िए वह अलग चीज़ यहां पे नहीं ब तो फिर electricity में मिल जाएगी बस यही basic principle याद रखना अगर घर में electricity चाहिए शादी में electricity चाहिए तो छोटा generator होगा उस छोटे generator को आप घुमाओगे आपको electricity मिल जाएगी लेकन अगर पूरे देश के लिए पूरे state के लिए पूरे district के लिए आपको electricity generate करनी है तो कितना energy हमें हमारे पास होने चाहिए अब उस generator को हम दो तरह सो गुमा सकते हैं या तो human सो गुमाया जाए उसको इंसान गुमाए लेकिन इंसान आलसी होते हैं और इसके साथ साथ इतना ज्यादा efficiently work नहीं कर पाते तो decide किया गया कब अब इंसानों का जो है इसमें help नहीं लेंगे generator generator गुमाने में नहीं तो जो है अगर चार लोग generator गुमाने हुए लग गए तो बोला यह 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 गुमाता रहेगा मैं सिर्फ अहाद लगा लेता हूं है ना तो फिर काम चोरी करेंगे तो क्या सोचा गया फिर सोचा गया कि जो है इस generator को अगर गुमाने से electricity बनती है तो अब generator गुम जाएगा electricity बनने लएगी तो अब बात करते हैं सब से पहले thermal power plant की thermal means heat तो thermal power plant में क्या होता है कि कोईले का यूज करके या fossil fuel का यूज करके पानी को गर्म किया आता है है ना तो sources of energy का यूज हो रहा है ना मतलब petrol diesel कोईले का यूज करेंगे that means source of energy का आप यूज कर रह that means भाप वेपर पानी घर्म करोगे तो बनेगी steam अब steam में याद रखना इतनी ताकत होती है कि वो turbine को गुमा सकती है किसको गुमा सकती है turbine turbine का मतलब आप यह समझे एक ऐसी machine है जिसमें blade लगी होती है जिसमें blade लगी होती है और यह turbine connect होती है direct generator से अगर turbine घुमेगी तो generator भी घुमेगी और अगर generator घुमेगा तो electricity बनेगी एक बार basic layout फिर समझते हैं कि पानी घर्म हुआ कहा से sources of energy खर्च हो रहे हैं पानी घर्म हुआ पानी घर्म हुआ तो बनी steam steam बनने से क्या हुआ यह steam गई turbine को घुमा ने turbine घुमी तो generator घुमा तो फिर electricity बन गई और वो electricity हमारे घ power plant, heat का use करके पानी घर्म किया आता है steam बनने घुमा जाती है और घुमाने के बाद जो generator घुमा जाता है ठीक है अब आते हैं हाइड्रो पावर प्लाइट पर फिर दोनों के advantage डिसदवांटेज है ठीक है अब आते हैं हाइड्रो पावर प्लाइट पर अब में चीज क्या है में जिस क्या है जनेरेटर गुमाना पहले heat का यूज करके पानी गर्म किया है steam से तरबाइन गुमा के जनेरेटर का लाया अब डायरेक्ट पानी का यूज करेंगे hydro power plant में क्या है hydro means water तो पानी से electricity बनाने को हम hydro power plant कहते हैं देखो तो बड़े बड़े डेम होते हैं डेम में आप जानते हो पानी स्टोर होता है अब जब डेम से पानी छूटता है तो उसके पास कितनी ज़्यादा एनर्जी होती है उसके पास डेम के अंदर जब पानी स्टोर है तो उसका पोटेंशल एनर्जी है और जब पानी जब motion में आदा तो उसके पास कशज़ानेटीक एनरिजी होती है और इतनी आदा काशज़ानेटेक एनरिजी के साथ जब ये water turbine से टकराता है तो turbine की blades घूंती है तो turbine की blade घूंएगी तो turbine coupled है किसके साथ generator के साथ तो फिर generator भी घुंएगा अगर generator घूमा अगर generator घूमा प्यारे बच्चों तो फिर क्या होगा तो फिर electricity बन जाएगी तो thermal power plant में heating की कई steam बनाएगे turbine घूमाएगे और generator चलाया गया disadvantages क्या है? disadvantages है कि इनको जो है एक large area चाहिए पहला disadvantage इनको large maintenance चाहिए यहाँ पर skilled labor की जरौत होती है इनका जो cost है वो काफी ज़्यादा है यह सारे इसके क्या है? limitations बागे use यही होते है एडवांटे डिसडवांटे तो लिखने पड़ेंगे लेकिन use यही ज़्यादा होते है कि हम हर जगे नहीं लगा सकते जहां पर डेम होगा सिर्फ वहीं पर लगाए जाएगा जबकि thermal power plant तो सिर्फ हमें जगे की जरौत होती है पानी के सोर्स की जरौत होगी और वो हमें boring-waring करा के आराम से मिल ही जाता है है इतना पानी जो है नदी के किनारे आराम से बना सकते ह चलिए आगे बात करते हैं तो आपको समझ आया कि hydro power plant thermal power plant में किस तरह से electricity बना जाती है बात करेंगे nuclear power plant में क्या होता है तो basic principle को समझे आप आप से प्रोसेजर पूरा नहीं पुछे का basic principle को समझे अगर आपको पूरा प्रोसेजर जानना है तो आप beauty results करना nuclear power plant बाय अभी श प्रों करते हैं विद्धियाल पफ कोल और कोईला लगड़ी हो सकती है पेट्रोल हो सकती है लेकिन यहां पर हम करते हैं nuclear power plant में जैसे कोल एक fossil fuel है बैसे ही बैसे ही फिजनेबल मेटरल होता है जैसे कि uranium यह भी fossil fuel है यह भी धरती में पाया जाता है तो जैसे कोईले को जलाने से बहुत जादा enormous heat मिलती है बैसे ही nuclear reactors में nuclear reaction कराने से बहुत बहुत जादा heat energy मिलती है उस heat energy से हम पानी को गर्म करते हैं same procedure steam बनती है turbine चलती है और फिर जो है हमें और फिर हमें का मिल जाती है हमें generator घुमा करके energy मिल जाती है आपको याद रखना कि यहां पर nucleus को तोड़ा जाता है nuclear power plant में nucleus को तोड़ा जाता है with the help of with the help of fast moving particle with the help of fast moving particle मतला समझे कि fast moving particle आता है nucleus से टकराएगा uranium की और उसके बाद क्या होगा कि वहां पर है uranium की nucleus में bombardment होगा particles अलग-अलग होंगे जब particle अलग-अलग होंगे तो वहां पर बहुत जदा energy release होगी और nuclear reaction से हमें काफी ज्यादा enormous amount में heat मिलती है उस heat से हम पानी कर्म करके steam चला के और जो है क्या कर सकते हैं अपने generator चला सकते हैं तो I hope आपको यह basic layout समझ में आया होगा अब बात करेंगे कि nuclear power plant के advantage, disadvantage क्या है तो same चीज़ लिखने हैं आपको कि यहाँ पर labor जो होगी skilled चाहिए maintenance cost बहुत जादा है इसके 2-4-5-10 km के area में कोई रहे नहीं सकता residential area नहीं होता बिकर यहाँ पर बहुत जदा खत्रा होता है, danger होता है किस चीज़ का radioactive raise निकलने का समझ यह सारी चीज़ा हम लिख सकते हैं, अब बात करेंगे कि windmill में क्या होता है, तो windmill में भी same होता है, windmill में क्या होता है, windmill में wind चलाई जाती है, देखो दो चीज़ होती है, एक होती है air और एक होती है wind, air का मतलब क्या, normally जो हमारे आसपास हवा है उसको air कहते है, wind का मतलब आसे हम electricity कैसे produce करते हैं, तो आपने सुना पवन चक की windmill, तो coastal areas में जहां पर हवा बहुत जादा होती है, जहां पर windmill लगा दिया जाती है, windmill मतलब blades लगा दिया जाती है, अब हवा आईगी तो blade घूमेगी, और अगर blade घूमेगी, और अगर blade घूमेगी, तो उसके साथ connected ह generator, generator चला जा सकते हैं, हैना किसी तरह की water motor वगरा चला जा सकते हैं, तो बहुत सारे काम यहां पर हो सकते हैं, अब बात करें कि demerits क्या है, तो demerits यह है कि हर समय पर हमें constant rate से air की speed नहीं मिलती है, maintenance cost बहुत जादा है, cyclone वगरा आ जाए तो, तो danger हो जाता है किस चीज़ का, कि इसमें किसी तरह की problem ना आ जाए, हैना बारिस वगरा में, बारिस वगरा में भी थोड़ा सो खराब वराब होने की problem होती है, हैना, तो आपको यह point थोड़ा systematic तरीके से लिखेंगे, जिसा आपको screen पर दिया है, तो आप आराम से इनको कर पाएंगे, आगे बढ़ते हैं, बायो मास के लिए, तो यह जो बायो मास से हमें energy मिलती है, यह हमें electrical energy भी मिलती है, लेकिन जाए तर हम जो इसको use कर सकते है, heat energy के लिए, देखें, अगर मैं आप से कहूं, नॉर्मल सी बात मैं आप से कहता हूं, कि बायो मास पहली चीज़, conventional source है, conventional source, तो बायो मास में क्या होता है, वो मीथेरे का सब्सक्राइब होती है, यह highly combustible होती है, आग लग जाती है, आपने कई बार सुना होगा कि किसी भी गटर वगरा में, अगर कोई जैसे मालो smoking वगरा कर रहा है, को परसन तो वहाँ पर आग लग गई, क्यों, आपने कई दिन, मतलब काफी सारे ऐसे cases से जाधे रहते हैं, गटर चेमबर में सफाई करने के लिए सफाई करमचारी उतरे नीचे, और उन्होंने जैसे कई बार जो है, लोगों को हैबिट होती है, smoking वगरा करने की, तो उसी के अंदर उन्होंने एक बीडी जलाई, जैसे माचस की तीली जलाई, उस माचस की तीली ये गैस हमारी LPG में भी होती है, और इस तरह से आग लग जाती है, तो में चीज क्या है, कि इसमान लोग काउडंग है, कच्रा है, गोबर है, गोबर को काउडंग ही कहते हैं, तो काउडंग की सलरी बनाई जाती है, मतलब से पानी वगरा मिला करके थोड़ा सा उसका गोल बना जाता है, और उसके बाद जो है, उसको चेंबर में डाल दियाता है, चेंबर में जब उसको डाला जाएगा, कुछ दिनों के बाद, कुछ वीक्स के बाद, कुछ महीनों के बाद, उसमें गैस बनना है, स्टार्ट हो जाएगी, मतलब उसमें काफी एक सफिशेंट अमा तो उपर से एक pipe निकाला जाता है और इस pipe से गशस्य समझें आ रहे होँगे अब अहुप कर करते हैं solar energy that is biggest biggest मैं कहूंगा form of energy sun is the largest source of energy अब बात करेंगे कि sun से जो हमें solar energy मिलती हैं the form of heat or radiation उस total energy का सिर्फ 47% हमारी अर्थ की lower surface तक पहुच पाता है जहां पर हम रहते हैं बाकी जो remaining जो radiation जो heat होती है वो atmosphere की topmost layer से reflect हो करके space में वापस लौट जाती है जरा सोचो कि अगर पूरी heat अर्थ तक आती तो क्या होता पहुँच जादा temperature अर्थ का और जादा पढ़ जाता बात करते हैं कि हर जो sun की heat होती है जो sun से जो हमें हमारे पास तक heat पहुंचती है जो radiation पहुंचती है हम उससे direct तो पानी नहीं उबाल सकते ना direct stream नहीं बना सकते direct stream नहीं बनेगी तो फिर turbine नहीं चला पाएंगे turbine नहीं चलेगी तो फिर generator भी नहीं चल सकता तो solar energy से हम turbine तो नहीं चला सकते हैं generator तो नहीं चला सकते हैं लेकिन कुछ ऐसा जरूर कर सकते हैं कि बिना turbine चलाए हमारे तक जो है हमें electricity मिल जाती है आ और आप कहीं भी जाओ आपको हर जगे आप solar panel देखने को मिल जाएंगे तो solar panel में होता क्या है actually जो solar energy आती है उसको electrical energy में convert किया जाता है solar panel जिस पर light sunlight incident होती है solar panel black color के बना जाते है solar maximum जो radiations को यह absorb कर पाए इसके साथ साथ जो solar panel हम देखते हैं वो खाली एक board नहीं होता उसमें there are large number of solar cells present है ना solar cell present होते है solar panel में अब solar cell मिलके बनी होते हैं semi conducting material semi conducting material में silicon के semi conductors हम उस material हो गयते हैं या फिर मैं कहूं semi conductor ऐसे material होते हैं जिनमें low temperature पर current flow नहीं होता लेकिन जैसे ही उन्हें temperature मिलता है जैसे उनके पास उनका temperature बढ़ाया जाता है तो फिर उनका electron अपने atom से बाहर हो जाता है that means free हो जाता है free हो जाता है तो फिर इस cell में आगर electron free हो गया that means free electron का करते है current constitute करते है तो फिर हुआ क्या कि वे solar panel में है solar cell solar cell क्या है silicon का बना हुआ उपर से sunlight आई silicon वाले solar cell में पढ़ी तो इस solar cell के अंदर जो electron होगा sunlight that means solar energy मिलने से वो electron अपने atom को छोड़के चला जाएगा atom को छोड़के चला जाएगा तो एक side बहुत तो उसके अंदर current बन गया तो यहाँ पर क्या होगा भई electrons अलग, positive charges अलग तो फिर cell में potential difference generate हो क्या और जब एक cell है potential difference हुआ तो बहुत बहुत सारे cells में potential difference generate हो इसे तरह से तो overall हमें potential difference मिल जाता है जिसके current से current flow होता है that means electricity generate होती है solar panel के तरो clear है, तो इस तरह से हम solar cell का use करके, that means solar panel का use करके, solar energy का use करके electricity को conduct करा सकते है electricity को generate करते है तो solar cells में, जो main चीज़ जो खामी है, जो परिशानी है वो यह है, कि यह costly बहुत है otherwise हर घर बे लग जा होता इसके बीचे का main reason यह है कि silver एक best conductor है तो यह costly भी है, जिस दिन sun नहीं होगा, सर्दी के season में, कम आपको देखने को मिलेगा, या फिर कहें, कि बरसात है तो फिर वहाँ पर आपको solar energy का बेट करना पड़ेगा, लेकिन वो आईगी नहीं, समझ पर, समझ बार हो ना तो हम बोलाएंगे solar energy नहीं आईगी हैना, तो वहाँ पर ऐसी situation में solar energy के, मैं कहूँगा कि यह इसका एक demerit साबित हो सकता है, cost ज़्यादा है maintenance ज़्यादा है इसके साथ साथ जिस दिन clouded है उस दिन यह सारे problems का सामना हमें करना पड़ेगा कि solar energy के साथ साथ हमें एक alternative अपने साथ रखना पड़ेगा अब benefits आप लिख सकते हो ना कि pollution free है danger कम है इसके साथ साथ मैं कहूँगा किसी भी तरह का health को नुकसान नहीं पहुंचा था आप इसके कुछ benefits और लिख सकते हैं पा रहे हो अब बात करेंगे जियो धर्मल एनर्जी अब जियो धर्मल एनर्जी के कॉंसेप्ट आ पारा हम समयदे जियो मतलब अर्थ thermal means heat तो अर्थ के अंदर अर्थ के अंदर आप समझते हो बही काफी सारी ज्यादा अर्थ के अंदर आप मॉल्टन लावा तबी तो अर्थ के अंदर हीट बहुत बहुत जादा है तो इतनी यादा हीट होने से कई जगहों पर hot spot बन जाते हैं hot spot मतलब वो जगह बहुत गर्म होती है जब वो जगह गर्म होती है तो वहाँ पर अर्थ के अंदर जो पानी होता है जब वो पानी उस hot spot के contact में आता है उस hot location के contact में आता है तो पानी गर्म होने के साथ साथ steam के form में convert हो जाता है फिर pump वगरा लगा कि steam को निकाला जाता है turbine चला जाती है और as usual क्या बना दिया आता है जनेरेटर चला के electricity पना दी जाती है अब आप बात करेंगे जियो thermal के losses क्या क्या है benefit तो आप बदा सकते हो ना pollution free है किसी तरह के जो है residual हमें नहीं मिलते हैं health को कोई भी नुकसान नहीं है यह सारी बाते आप बदा सकते हो लेकर अगर disadvantage इसकी बात की जाए तो maintenance cost बहुत जादा है हर जगह पर हमें uniform तरीके से जियो thermal energy या फिर steam में नहीं मिल सकती पर हाट spot हमें देखने को नहीं मिलेंगे समझ पा रहे हो that means यह कुछ particular locations में ही हमें मिलेगी यह हमारे हिसाब से हम जियो thermal power plant नहीं लगा सकते जो जियो thermal power plant है वो हम nature के इसाब से लगाना पड़ेगा उस particular location पे लगाना पड़ेगा इसके बाद हम बात करेंगे tidal energy tidal energy का मतलब है कि यह आपको बता दें कि turbines को गुमाना है electricity को बना, turbines को घुमाना है, generator को घुमेगा और electricity बनेगी तो बात करेंगे tidal energy के बारे में तो tidal energy का मतलब है कि ocean में, sea में due to gravitational attraction of moon and earth, high tide and low tide आते रहते हैं solar energy tidal energy of light, sip day and low tide को सब्सक्राइब है कि जब्दाइट का मतलब है कि जब पानी normal level से उपर उपता है तो उसको high tide गहा जाता है और जब नीचे जाता है तो उसको low tide कहा जाता है तो जब यह high tide और low tide आता है, तो इससे turbine को चला जाता है, अब turbine पानी की surface के उपर नहीं होती, turbine नीचे होती है, तो जब यह high tide और low tide आता है, तो turbine का arrangement को जुस तरह से दिया जाता है, कि high tide और low tide से यह turbine घूमती है, turbine घूमें के तो लेक्ट सेडी बनेगी, इसी दरह से wave energy की बा अब strong wind से क्या होता है, कि जो waves है, वो waves की speed जो है kinetic energy जो है, वो काफी जादा होती है, तो आप जैसे मालो यह wave गई, surface पर और wave वापस आ रही है, wave जा रही है, wave वापस आ रही, that means उसके पास कुछ kinetic energy है, और उस kinetic energy का use करके हम turbines को चला सकते हैं, और generator के थुरू electricity बना सकते हैं, तो आप main energy समझ रहे हो, को जो basic funda है, अभी तक हमने इतने सारे devices पड़े, उन सब में क्या है, generator को घुमाना, electricity चनाना, generator को turbine को घुमा जागा, that's all, इतने सारी बात हैं, तो यहाँ पर आपको इन सारी चीज़ों को अच्छे समझना है, merits and demerits को अच्छे से कर लेना है, आप आप सारी बातों को बहुत अच्छे से कर पाऊगे, I hope यह इस वीडियो में मैं आपको जो कुछे बताया हो, आप जरूर समझ पाए होंगे, और आपको comment section में या फिर वीडियो की description में कुछ questions मेरेंगे, उनका answer जरूर देना, खुछ से सोचने की कोईश करना, और इस तरह स के साथ जोड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ सथ बैल आइकोन को जरूर हिट करें, बिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में, comment section में आपका इंतजार रहेगा, see you in the next video guys, thanks a lot, thanks